Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam trend YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करेंगे विश्व के प्रमुख नदियों के किनारे स्थित शहर। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है, हमसे शहर का नाम दे देगा और पूछता है कि कौन सा शहर किस नदी के किनारे है। तो जैसा कि हम लोग भारत का देख चुके हैं और विश्व का बचा है, ठीक है, तो विश्व का भी देख लेते हैं हम लोग। और एक बार आप इसको अगर आप ध्यान से पढ़ लेंगे तो आपको नदियों के अलावा और भी बहुत सी जानकारी मिल जाएंगी। तो बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट होकर पढ़ाई करिए। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं रोम शहर किस नदी के किनारे है। रोम सिटी किस नदी के किनारे है? तो यह टाइबर नदी के किनारे है। अगर हम लोग रोम की बात करें तो रोम इटली की राजधानी है। रोम किसकी राजधानी है? इटली की राजधानी है क्या? रोम। और यह कहाँ है? टाइबर नदी के किनारे है। याद कैसे करेंगे? तो याद भी कर लेते हैं। देखिए, टाइगर को देख करके हम लोग का रोम रोम कांप उठता है, तो उसी से याद कर लेंगे कि रोम कहाँ है, टाइबर नदी के किनारे है रोम। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बर्लिन के बारे में। ठीक है, बर्लिन किस नदी के किनारे है? तो बर्लिन है स्प्री नदी के किनारे। किस नदी के किनारे है? स्प्री नदी। और बर्लिन पूर्वी जर्मनी का एक शहर है। कहाँ का शहर है? पूर्वी जर्मनी का एक शहर है बर्लिन। नेक्स्ट बात करते हैं आसवान, खार्तूम, काहिरा। देखिए, नील नदी बहुत इंपॉर्टेंट है। नील नदी से हमेशा एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। क्यों बनते हैं? क्योंकि यह विश्व की सबसे लंबी नदी है। इसकी कुल लंबाई है छः हज़ार आठ सौ तिरपन किलोमीटर। और यहाँ से हमेशा क्वेश्चन है, यह कब कहाँ की नदी है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप पर बहने वाली नदी है, जिसका उत्पत्ति कहाँ से होता है? विक्टोरिया झील से। और यह गिरती कहाँ है? भूमध्य सागर में गिरती है नील नदी। ठीक है, बात करते हैं ये जो सिटी है आसवान, खार्तूम, काहिरा। देखिए, आसवान मिस्र में है, खार्तूम सूडान में और काहिरा मिस्र की राजधानी है। ये तीनों नील नदी के किनारे स्थित हैं। ये तीनों कहाँ पर स्थित हैं? ये तीनों की तीनों नील नदी के किनारे स्थित हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बुडापेस्ट, हंगरी। बुदा बुडापेस्ट कहाँ है? हंगरी में है, वियना ऑस्ट्रिया में और बेलग्रेड युगोस्लो यूगोस्लाविया में है। ठीक है, सॉरी, ये कहाँ पर है? बेलग्रेड यूगोस्लाविया में है। ये सब कहाँ है? ये सब डेन्यूब नदी के किनारे हैं। किस नदी के किनारे? डेन्यूब नदी। डेन्यूब यूरोप में बहने वाली एक प्रमुख नदी है। ठीक है, यूरोप में बहने वाली कुछ प्रमुख नदियां हैं जिनके बारे में अब जैसे एल्बे नदी, टाइबर नदी जो हम लोग पढ़े हैं, इटली, रोम उसी के किनारे है ना, टाइबर नदी हम लोग पहले ही सबसे पहले पढ़े हैं। तो टाइबर नदी, देखिए अब इन नदियों से क्या क्या पूछता है कि ये नदी निकलती कहाँ से है, और गिरती। तो शुरू कर लेते हैं, जैसे ये तो मैं भूल ही गई थी बताना। अब देखिए टाइबर नदी की अगर हम लोग बात करें तो टाइबर नदी एपेनाइन पर्वत से निकलती है। कहाँ से निकलती है? एपेनाइन पर्वत से निकलती है। और कहाँ गिरती है? भूमध्य सागर में। टाइबर नदी एपेनाइन पर्वत से निकलती है और कहाँ गिरती है? भूमध्य सागर में। यह यूरोप की नदी है। रोम इसी के किनारे स्थित है और वेटिकन सिटी टाइबर नदी के दाहिने स्थित है। वेटिकन सिटी टाइबर नदी के दाहिने स्थित है। डेन्यूब की बात करें, अब हम लोग टॉपिक पे आते हैं। डेन्यूब की अगर बात करें तो बुडापेस्ट, वियना और बेलग्रेड ये सभी डेन्यूब के किनारे स्थित है। एक यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, ये बेलग्रेड पड़ता है यूगोस्लाविया में और ये ऑस्ट्रिया में, ये हंगरी में। डेन्यूब की बात करें तो यह जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत से निकलती है। डेन्यूब नदी कहाँ से निकलती है? जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत से निकलती है। ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया, हंगरी, यूगोस्लाविया और रोमानिया में बहती हुई कहाँ पर गिरती है? काला सागर में। डेन्यूब नदी कहाँ गिरती है? काला सागर में। और निकलती कहाँ है? ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी से। ठीक है, तो ये दो चीज़ें आपकी क्लियर हो गई कि बुडापेस्ट, वियना और बेलग्रेड कहाँ है? डेन्यूब नदी के किनारे हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग। पेरिस फ्रांस यह किस नदी के किनारे है? तो पेरिस किस नदी के किनारे है? सीन नदी के किनारे है। ठीक है, पेरिस किस नदी के किनारे है? सीन नदी के किनारे है। अगला हमारा टाइग्रिस नदी। कौन सी नदी है? टाइग्रिस। इसको हम लोग देख लेते हैं। बगदाद, हमारा क्वेश्चन क्या बनता है? बगदाद किस नदी के किनारे है? तो बगदाद किस नदी के किनारे है? टाइग्रिस नदी के किनारे। क्या है? बगदाद टाइग्रिस नदी के किनारे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है टाइग्रिस नदी। ठीक है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब इस टाइग्रिस नदी को देखिए, दजला नदी आप लोग जानते हैं? दजला, दजला को ही टाइग्रिस कहते हैं। ठीक है, दजला को क्या कहते हैं? टाइग्रिस कहते हैं। तो कभी-कभी ऑप्शन में हमें कंफ्यूज करने के लिए दजला और टाइग्रिस दोनों में से कोई ना कोई दे देता है। अब दजला और फरात देखिए, ये दिया है क्या? दजला और फरात, ये दोनों जहाँ पर मिलती है इनके बगल में है बरा बसरा, जो कि कहाँ पड़ता है? इराक का ही एक शहर है बसरा, ये पड़ता है दजला और फरात नदी के किनारे। अगर हम लोग बात करें दजला फरात नदी से कुराना नामक स्थान पर मिलती है। दजला फरात नदी से कहाँ पर मिलती है? कुराना नामक स्थान पर। यह निकलती है तुर्की से और गिरती कहाँ है? फारस की खाड़ी में। दजला, दजला नदी कहाँ पर गिरती है? फारस की खाड़ी में।
और फरात इसकी क्या है? एक मुख्य सहायक नदी है। ये एशिया की नदी है। एशिया के देखिए इंपॉर्टेंट नदियाँ कौन कौन सी है? इरावती नदी, ठीक है, या म्यांमार से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और रंगून इसी के पास है। रंगून कहाँ है? इसे इसे इरावती नदी को म्यांमार की गंगा भी कहते हैं। दजला, फरात, टिग या टिग्रिस, ये सब भी कहाँ पर है? एशिया की प्रमुख नदियाँ हैं। नेक्स्ट बात करते हैं पर्थ ऑस्ट्रेलिया। एक सिटी है पर्थ जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह स्थित है स्वान नदी के किनारे। कहाँ पर स्थित है? स्वान नदी के किनारे। देखिए ऑस्ट्रेलिया की दो और प्रमुख नदियाँ हैं, मर्रे और डार्लिंग। ठीक है, दो नदी है, मर्रे नदी और डार्लिंग नदी। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछता है कि कहाँ से निकलती हैं, तो ये सब आप याद रखिए। मर्रे और डार्लिंग कहाँ की नदी है? ये है ऑस्ट्रेलिया की नदी है, मर्रे और डार्लिंग। नेक्स्ट बात करते हैं लीवरपूल इंग्लैंड किस नदी के किनारे है? लीवरपूल इंग्लैंड किस नदी के किनारे है? तो यह है मर्सी नदी के किनारे। किस नदी के किनारे है? मर्सी नदी के किनारे। अंकारा तुर्की यह किस नदी के किनारे है? किंजिल नदी के किनारे। अंकारा तुर्की किस नदी के किनारे है? किंजिल नदी के किनारे। अगला है हमारा, ये देखिए अमेरिका के चारों जगह हैं, वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी यह पोटोमेक नदी के किनारे है, न्यूयॉर्क हडसन नदी के किनारे है, सेंट लुइस मिसिसिपी नदी के किनारे है और शिकागो शिकागो नदी के किनारे है। देख लेते हैं इन नदियों के बारे में, थोड़ा बहुत जानकारी ले लेते हैं क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हडसन नदी के बारे में। किस किस नदी के बारे में? हडसन। तो देखिए यह चैंपियन झील से निकलती है। हडसन नदी कहाँ से निकलती है? चैंपियन झील से निकलती है और अटलांटिक महासागर में गिरती है। और इसके तट पर क्या बसा हुआ है? न्यूयॉर्क बसा हुआ है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं मिसिसिपी नदी के बारे में। तो यह कनाडा की सीमा से निकलती है और मैक्सिको के खाड़ी में गिरती है। मिसिसिपी नदी मैक्सिको की खाड़ी में गिरती है और कनाडा की सीमा से निकलती है। ठीक है। टोक्यो जापान, तो ये किस नदी के किनारे है? अराकाव नदी के किनारे। इरावती नदी के बारे में हम, हम लोगों ने पढ़ लिया। इसके किनारे पर क्या है? रंगून। लीफे इस नदी के किनारे है डबलिन। और चटगांव कहाँ है? मयानी नदी के किनारे हैं, बांग्लादेश में जो कि। ये देखिए सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो इनको आप लोग याद कर लीजिए अच्छे से। अगला हम लोग बात करते हैं लंदन इंग्लैंड, यह किस नदी के किनारे है? तो टेम्स नदी के किनारे है, जिसे लंदन की गंगा कहा जाता है। टेम्स नदी को क्या कहा जाता है? लंदन की गंगा।
मॉस्को, लंदन जो कि इंग्लैंड में या किस नदी के किनारे है? टेम्स नदी के किनारे है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं मॉस्को, तो मॉस्को रूस में है और यह मास्कवा नदी के किनारे है। बात करते हैं ब्यूनस आयर्स, या किस नदी के किनारे है? तो ला प्लाटा नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? ला प्लाटा। और फिर लास्ट है हमारा डुंडी स्कॉटलैंड या टे नदी के किनारे। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन्हें आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं हैमबर्ग। ये देखिए जर्मनी के चार स्थान हैं, हैमबर्ग, बोन, कोलोन और डेजिंग। और हमें बताना है कि ये लोग कौन-कौन किस किस नदियों के किनारे हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए हैमबर्ग एल्बे नदी के किनारे है। हैमबर्ग किस नदी के किनारे है? एल्बे। यह निकलता कहाँ से है एल्बे नदी? तो यह कार्कोनोज पर्वत से निकलता है और उत्तरी जर्मनी के उत्तरी सागर में गिरती है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं रहीने नदी के किनारे। ठीक, बोन किस नदी के किनारे है? रहीने नदी के किनारे। कोलोन जर्मनी या राइन नदी के, देखिए राइन नदी इंपॉर्टेंट है, तो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है हम लोग उन्हीं को डिस्कस करेंगे। यह निकलती है आल्प्स पर स्थित एक कॉन्स्टेंस झील है, वहां से निकलती है फ्रांस और जर्मनी की सीमा बनाते हुए। हम लोग को क्या पता चल गया, राइन नदी फ्रांस तथा जर्मनी की सीमा भी बनाती है। ठीक, और यह नीदरलैंड में रॉटरडम एक बंदरगाह है, ये भी पता है आपको, वहाँ एक उत्तरी सागर में गिरती है। रॉटरडम कहाँ? ठीक, वहीं उत्तरी सागर में गिरती है। उसके बाद देखिए डेजिंग, ये भी जर्मनी का एक स्थान है और यह किस नदी के किनारे है? विस्टुला नदी के किनारे, विस्टुला नदी। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much. और आप हमारे चैनल को सर्च कर सकते हैं एग्जाम टेन यूट्यूब चैनल, यहाँ पर आपको करंट अफेयर वीकली और मंथली बेसिस पे प्रोवाइड किया जाता है। ग्राम विकास अधिकारी के लिए टेस्ट सीरीज और क्लासेस दोनों अवेलेबल हैं। RAILWAY की साइंस क्लासेस अवेलेबल हैं, कंप्यूटर क्लासेस अवेलेबल हैं, हिंदी, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सारी चीज़ें और हिंदी व्याकरण, ये सभी चीज़ें आपको हमारे चैनल पे अवेलेबल मिलेंगी, तो आप विजिट कर सकते हैं। ठीक है, thank you friends, thank you so much.